क्या सलमान खान की वज़े से केट्रीना को नहीं मिलेगा नैशनल अबॉड सलमान खान की फिल्म भारत जल्दी रिलीज होने जा रही है इस फिल्म में सलमान के अपोजिट लीड रोल में केट्रीना कैफ है इन दनों फिल्म की स्टार कास प्रमोशन में बिजी है प्रमोशन के दौरान कई बार सल्मान कोई कहते हुए सुना गया है कि फिल्म भारत में अपनी परफॉर्मंस के लिए केट्रीना कैफ नैशनल आवर्ड डिजर्व करती है अपने लेटीस इंटरवियو में सर्मान नैशनल आवर्ड मिलने वाली बात उन्होंने मजाक में कही है केट्रीना को लगता है कि वह इस बारे में मजाक कर रहे हैं उन्होंने सल्मान खान से कहा कि तुम जिस तुन तरह नैशनल आवर्ड कह रहे हो उससे सब को लगेगा कि तुम मजाग कर रहे हो ऐसे शायद मुझे अवर्ड ना मिले इस पर सल्मान खान ने केट्रीना से पूछा कि उन्हें क्या कहना चाहिए कि तुम्हें नैशनल अवर्ड मिलेगा और उन्होंने साथ ये भी बताया कि वो सीरियस हैं लेकिन केट्रीना ने कहा कि जिस तरह से जिस टोन में सल्मान खान नैशनल अवर्ड कह रहे हैं वो सब को मजाख ही लगेगा और ऐसी कन्वर्जेशन चलती रही दोनों में सल्मान खान कहते रहे कि मैं सीरियस हूँ और सीरियसली बोल रहा हूँ तुम सच में नैशनल अवर्ड डिजव करती हो और केट्रीना को उनकी बात जूट और मजाख लगती रही और उन्हें ये भी लगता रहा कि अगर तुम इस तरह से बोलते रहोगे तो नैशनल अवर्ड मिलने वाला भी नहीं मिलेगा अब देखना ये है कि इसका असर नैशनल अवर्ड पे क्या पड़ता है